हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको सूपर टेस्टी वेज मश्रूम की मा बना कर दिखाने वाली हूँ और इससे बहुत टेस्टी बनता है जट पर तियार हो जाता है तो आईए शुरू करते हैं दोस्तों मैं हर अपते कुछ अच्छी अच्छी रेसिपी से अपने चैनल पर अपलोड करती हूँ इनका अब्डेट पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करें इससे आपको मेरे सभी नए वीडियो का तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाएगा वैज मश्रूम कि मैं बनाने के लिए हमेज़ चाहिए मैने यहां पर 200 ब्राम जेंग है दो टमाटर जीने मेरे पीस ली लिया है दो प्याज जीने मे फाइनल शॉप कर लिया है एक चमच लालमेशी पाउडर, एक चमच नमक, एक चमच थोड़ा कम हल्दी पाउडर, देट चमच लैसुन अद्रक्की पेस्ट, एक चमच गर्मसाला, एक चमच धनिया पाउडर, एक चमच जीरा, थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया, और 7-8 चमच के करीब सरसों का तेल गर्म कर लेते हैं, तेल गर्म हो गया है, अब हम इससे मश्रूम डालेते हैं, और इन्हें हम थोड़ा सा चला लेंगे, ताकि थोड़ी सॉफ्ट हो जाएं, फ्रेंड्स आप ही रेसिपी एक पर जरू ट्राय करें, सीरेसली वोड़ी आपको बहुत पसंद आएगी, तीन-चार मिट में ने मश्रूम को फ्राई कर लिया है, और थोड़ी मश्रूम थोड़ी सॉफ्ट हो गई है, अब हम गैस बंद कर देते हैं, और इसे हम एक बाउल अब हम इसे ठंडा करके, मिकसी में हलका सा चौप कर लेंगे, हमें इसे बहुत ज़्यादा बारिक नहीं पीछना है, बस हलका सा चौप करना है, जब तक मश्रूम ठंडी हो रही है, तब तक हम मसाला त्यार कर लेते हैं, गैस अन कर लेते हैं, फ्रेंट्स हम यही पैन यू हो गया है अब हम इसमें जीरा डाल लेते हैं जरेकों तोड़ा सा भून लेंगे यह देखिए जीरा भून गया है अब हम इसमें प्याज डाल लेते हैं और इसके भी चला लेते हैं फ्रेंड्स अब आप अपनी बनाई हुई किसी भी फूट की फोटो मेरे फेस्बुक ग्रूप में शेयर कर सकते हैं मैंने ग्रूप का लेंक नीचे डिस्क्रिप्शन में शेयर किया है और यह बिल्कुल यह देखिए जब आज थोड़े से गोल्डन ब्राउन होने लगे तब अब हमें लेशन फराइदरगे डाल देंगे और सेलेंगी मैशन अध्रत्रक पेस्टक एक निट तक भून लिया है कि यह सम कम करतेढ़े मखिये से मसाले डालेते हैं अब हल्दी पाउडर मश़् पावडर लगसे में ऐसे मिक्स कर लेंगे हमें ऱीघक्रों कोशन एक हमें अब हम इसमें टमाटर की पूरी डाल लेते हैं गैस हम तेज कर देंगे अब हम इसमें धनिया पाउडर, गर्मसाला और नमक डाल लेते हैं अच्छे से मिक्स कर लेते हैं यह देखिए, मसालों ने तेल छोड़ दिया है अब हम थोड़ा सा पानी डाल लेते हैं जिससे कि मसाले जले नहीं मैंने यह पर दो तीन चमज के करी पानी डाला है जैस हम कम कर देंगे मश्रूम हमारी ठंडी हो गई है अब हम इसे पीस लेते हैं यह देखिए मेरे मश्रूम को हलका सा चॉप कर लिया हमें इसका पेस नहीं बनाना है हलका सा दरदरा ही रखना है अब हम इसे मसालो में डाल लेते हैं अब हम इसे मिक्स कर लेते हैं में उजरी तो दूआ है झालें है मश्रूम व राइए किया थोड़ा सा पानी निकल गया था इसए अब हम स्कृट में डालेथे हैं अब आप्धिन चंपश पानी निकल गया ता दूड़ा से निकल गया हैसे फेकना लेते है आप अब हम गयास कम करके भख कर पाच मिंट पकने देंगे पार्य कुछ मिन्ट कर लेते हैं तो बहुत बड़ी हुश्ण के भड़ी है वेज मिश्रूम की मा त्यार हो गया है, गैस बंद कर देते हैं, थोड़ा सा हरा धनिया डालकर एक बार फिर से मिक्स कर लेते हैं, आईए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं, फ्रेंट्स आप इसे घर पर जरू ट्राए करें, इस जट पर तियार हो जाता, उसका टेस्ट सच में बहुत बढ़ी है, आप इसे एक पर जरू ट्राए करें, यदि आपको मेरी रेस्पी पसंदा आई हूँ, तो प्लीज इसे लाइक करें, मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें, और बेल आइकन को भी क्लिक करें, इससे मेरे आने वाली सबी रेस्पी का आपको तुरंट पता चल जाएगा, तो जल्दी मिलते एक और नही रेस्पी के साथ, बाई बाई